मित्रों नमस्कार, मैं संजें पत्की, स्वरस्वामी एक और स्वरस्वामी दू आफ़ी शियर इन दोनों चैनल के माध्यन से आपके समख्ष फिर एक बारा जिरू रहा हुआ मैंने आपसे एक पिछले एपिशोड में बात की थी कि चार में चोबिस की जो शुंकला है उसके अंतरगत जो भी रागों के अंदाज से जैसे हमने पधनिसा इसे बिलावल थाट के राग के अंतरगत हमने लिए थी मैं यह तीन-चार एपिशोड जो बना रहा हूं यह रागों के जो थाठ है उसमें जो सूर लगते हैं क्योंकि आप भोलेंगे गुरुजी थाठ गाये नहीं जाते हैं बिलकुर मन्जूर थाठ गाये नहीं जाते हैं थाठो में से राग जो उत्पन रते हैं उन्हीं को गाया जाता है लेकिन जो थाठो में सूर होते हैं उसमें से कुछ सूर उस राग में होते हैं तो हमको पहले थाठो में जो सूर लगते हैं उस सूर के उपर ना कि राग के उपर ध्यान देना है वही सूर रागों में लग वह रागों में वही सुर्गा प्रयुव होगा तो आपका एक पैटन पका करने कवाद में आप दसो राग में उसका यूज कर सकते हैं कि और करके किसी पर्टिबलर राग को गाने के लिए उस रागों को नियमों की एक जरूश दिये थाटों का नियम जो है हमको थाट पेश नहीं करना पड़ता हमको आज सीखना है उन स्वरों के ओपर कैसे कमांड लाना उन स्वरों को कैसे हमारे दिमाग में बैठाना कि जो उस थाट में से निकलने वाले रागों में प्रयोग होगी हम लोग रागों पीछे लग जाते हैं और फिर जैसे उदार के तोर पे खमास थाट से तिलंग भी निकलता है खमास भी निकलता है देश भी निकलता है और बहुत से राग निकलते हैं तो हम particular देश का रियाज करेंगे तो करना तो है लेकिन आगे चल के पर खमाश थाट की विशेषता क्या है यह जो सब राग खमाश थाट से उत्पन्द हो रहे है तो इसमें खमाश का कुछ तो आंश होगा जैसे मेरे को समझो मुझे 10 बेटे है तो मेरे 10 बेटे का बाप अगर मैं हूँ तो यह मेरे 10 बेटे कहलाएंगे लेकिन कुछ न कुछ खासे तो उसमें अलग होगी, लेकिन बाप तो एक हो गया, वैसे थाट एक ही होगा, खमाश थाट के अंतरकर जो भी राग आते हैं, उसमें खमाश का विशेशत्व रहे गाई रहेगा, उसके बार में जब रागों में फरक करना है, तो फिर कुछ न लेकिन पहले वो थाट में कौन से सूर है, कौन सा कोमल है, कौन सा तूर है, क्योंकि थाट में तो साथ सूरों की जर्द होती है, उसमें से जो राग निकलेंगे, उसके बाद में उसमें दो, आफ, तीन, आफ, आव, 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 शाडव, ऐसे जो प्रकार चलेगे, तो उसमें जो आपको गाने के लिए विदा होने चाहिए कि अच्छा ये तरीका इस राग में चलता है, इसलिए चार में चोबिस का जो एक का ग्याब, दो का ग्याब, तीन का ग्याब हम जो हिसाब सीख रहे हैं, उसी के लिए सीख रहे हैं, किसी ने मुझे पूछा कि गुर रटा स्टेज पे खुद का सिखा हुआ, खित खुद का बनाय हुआ गाह सकते हैं, जो भी रटा रटाया है वही गान है, अब रटायों जो गाते हैं तो ते कहलाते हैं, हमको किसी राग का एक चौकट लेकर उसमें खुद का ब्रिलेन से दिखना चाहिए, खुद की अलापी, विखुद की तान ये सब चीजे करते हैं निची वही चीज आपको सिखा रहा हूं रागों के पीछे आज मतलग है आपके जहन में आपके दिमाग में आपके गले में वह सूर की उचाई नीचाई कैसे बेठेगी जो कि रात में भी पलग जबत के आपको कहा है रहे गणी सार सुरूपे कमांड आई ऐसा बोल नहीं सकते हैं जब सुरूपे कमांड आती है उसके बाद में जैसे एक छोटा उधान में आपको देता हूं कि हम रोज सबजी बनाते हैं गर में सिस्टीम एक ही है गैस जलाओ, कडाई रखो, तेल दो, राई दो लेकिन उसके पहले raw material जमा करना पड़ता है, प्यांच काटके रखना है, मिल्ची काटके रखना है, जो तरकारी लाईया है, जो भाजी लाईया है, उसको काटके रखना है, उसको दो के रखना है, यह सब रेडी रहने के बाद में आपको सिस्टीम चलाना पड़ता है, एक, दो, तीन, चार, उसके ब बाजी तरकारी में सब्जी जो आएगी वो बदलते हैं कभी वो भी आएगी अपि आलो आएगी कभी बैंगर आएगी इसी तरीके का प्रवक यहां पर करना अचा यह उदान में इसलिए दे रहा हूं कि जो भी मेरे साधक लोग जो भी मेरे स्टूलेट देख रहे है इसको उ वैसे सिस्टीम एकी थाट एकी उसमें बाद में अलग अलग जो राग आते हैं तो राग बदलते हैं लेकिन सबका सिस्टीम एकी रहेगा अलापी तान यह तो हर राग में एक उसकी स्पेशालिटी होगी वो स्पेशालिटी आपको करना है आप लोग प्रेक्टिस करते हो म कि बार बार बोलता हुए उसके बारे में बोलूगा आगे लेकिन आज के इस एपिशय में पहले हमने बोला था कि पधा निसा इसका इसर में निकाल दिया है फिर आ के बाद में द्रह में निलिय का लिया है फिर सा लिया है और सब्रेशा निकाल दिया है ऐ तो चार सूर कैसे आ गए पनी सागा इसका भी चार में चोबिस होता है पनी सारे बोलोगे तो शायद उसमें हंसोधनी गास अपोगे पनी सागा बोलोगे तो ये टुकड़ा बिहाग में आता है उसके आगे क्या है ये नहीं सोचना है पनी साग इसी के बारे में सोचना है सर फिर पनी साग तो इस राग में निया था मैंने पहली बोल दिया कि रागों का अभ्यास हमको करना नहीं है आज हमको खाली ये टुकड़े आपकी दिमाद में रागों के अंदासे आ सकते है इसका ही विचार करना है तो आपको पगसानी यह भी आना चाहिए इसका अभ्यास होना जरूर यह शायद आगे चलके आप भ्याद को भी उसको यूज कर सकते हो शायद फिर नीचे उतरने का सोचने का है तो फिर मारूभ्याग दिया सकता है यानि पनी सागा यह टुकडा है जो जो राग में आएगा उसके लिए यह हम लोग आज जो लियाज कर रहे हो काम आएगी